तो हेलो बच्चों, नवाबा यूट्यूब चैनल के Board Aabha सेक्शन में स्वागत है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी बच्चे हैं, ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे हम टॉप जितने भी झारखंड के टॉप कॉलेजेस हैं पॉलिटेक्निक के सभी को लिस्ट किया हूँ और सारी के सारे के बारे में डिटेल से बातें करूँगा, है ना। तो सारी जानकारी दूंगा कि कौन कौन से कॉलेजेस हैं, कितनी उनकी सीट मैट्रिक्स है, कैसा उनका कट ऑफ जाता है और वहाँ पे एडमिशन फ़ी कितना है, कितना वहाँ पे सालाना फ़ी है पर एनम, और उसके साथ प्लेसमेंट वहाँ पे कैसी लगती हैं, ब्रांचेज कौन कौन सी हैं, सारी चीज़ों को मैं कवर करूँगा। तो पूरा एकदम वीडियो देखना ताकि थोड़ी सी भी डिटेल्स आपको यहाँ से मिस ना हो जाए और आप मतलब कि डाउट में रह जाएंगे। तो इसलिए ये वीडियो पूरा देखिएगा और कौन से एग्ज़ाम देने हैं, कौन से आपको कौन से बुक से प्रिपरेशन करना है, सारी चीज़ों को मैं यहाँ पे लिस्ट बताऊँगा। तो आप पूरा ये वीडियो देखिएगा और अभी एक वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगता है यार। और जितने भी आपके भाई बहन हैं, आपके रिश्तेदार हैं, अगर ये वीडियो आप उनको बताना चाहेंगे तो ज़रूर बताना, उनका करियर के लिए ये अच्छा रहेगा। आप जल्दी से करियर स्विच कर सकते हैं और अच्छा से जॉब पा सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस, इस लिस्ट में सबसे पहला कॉलेज कौन सा है और उसकी प्लेसमेंट्स कैसी लगती हैं। तो ये देखिए, ये पहला कॉलेज हमारा है GP Adityapur. ये आपको मैं बता दूँ कि जमशेदपुर में स्थित है, जेएसआर में। और ये कॉलेज सबसे तगड़ा कॉलेज में झारखंड का नाम आता है पॉलिटेक्निक का। पॉलिटेक्निक के लिस्ट में सबसे ऊपर में ये रहता है, हेड लिस्ट में। इस कॉलेज का जो कट ऑफ है मैं बता दूं कि 100 से 150 रैंक में अगर आप लाते हो तभी एक अच्छा ब्रांच आपको मैकेनिकल का यहाँ पे मिलेगा। कौन कौन से ब्रांचेज है चले हुए मैं पहले बता दूं कि यहाँ पे एक मैकेनिकल ब्रांच है, आप सुनते जाइएगा। यहाँ पे फिर मेटलर्जी का ब्रांच है, मेटलर्जी, उसके बाद फिर सीएससी मतलब कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का ब्रांच है, और उसके साथ साथ यहाँ पे इलेक्ट्रिकल का भी ब्रांच है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे कोर ब्रांच में मेटलर्जी और मैकेनिकल का मांग रहता है। मैकेनिकल का कट ऑफ यहाँ पे जनरल वालों को मैं बता रहा हूँ कि सीएमएल रैंक कितना आपका जाना चाहिए जानते हैं। यहाँ पे आपको 200 से अंदर रहना पड़ेगा तभी, या 200 में मैंने ज़्यादा बता दिया, 150 के अंदर रहोगे तभी मिलेगा। और मेटलर्जी ब्रांच आपको तीन चार सौ रैंक तक, 400 रैंक तक मिल सकता है। तो ये कॉलेज बहुत ही डिमांड में रहता है। ये कॉलेज का ओबीसी कट ऑफ क्या है कि बाकी के लिए कट ऑफ क्या है, मैं यहाँ पे ये वीडियो लेंदी नहीं करना चाहता हूँ। ये पूरा अपडेट अगर आपको GP Adityapur का चाहिए मोटिवेशन के लिए, ताकि आपको भी लगे कि ये कॉलेज हमको लेना ही लेना है, तो ये वाला वीडियो जरूर देख लेना यार। देखो ये वीडियो मैंने पूरे कंप्लीट में डिटेल्स से बताया है, ये आपको आई बटन में ऊपर का मिल जाएगा, अब भी जाके देख लेना। अगर जिनको जिनको शौक है ये वीडियो पूरा देख लीजिए और उसके बाद जाके ये वाला जरूर देख लीजिएगा, तो आपको मोटिवेशन मिल जाएगा कि कैसे ये कॉलेज हमको पाना है। तो ये कॉलेज आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पे आपको दिख जाएगा आई बटन में, डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दे दिया हूँ, तो देख लेना। अब चलिए मैं इसके बारे में डिटेल्स आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे सीट मैट्रिक्स की कैसी हैं। तो साठ साठ आपके सीट चारों ब्रांच में, चारों ब्रांच मैंने बताया साठ साठ सीट सभी में है। और इसके साथ ही यहाँ पे जो प्लेसमेंट का रिकॉर्ड है मैं बता दूँ कि अस्सी अस्सी से पचासी परसेंट बच्चे यहाँ पे प्लेस्ड हो जाते हैं। कौन कौन सी कंपनियाँ आती है ये भी मैं बता देता हूँ। एल एन टी कंस्ट्रक्शन आती कंपनियाँ, यहाँ पे आपका टाटा पावर आती हैं, फिर जिंदल स्टील आता है यहाँ पे, और भी इसके साथ ही साथ आपको यहाँ पे टायर कंपनीज काफ़ी काफ़ी आते हैं, इसार स्टील आता है। तो काफ़ी सारी कॉलेज मतलब कि यहाँ पे कंपनियाँ भी आती हैं और प्लेसमेंट देकर जाती हैं। तो ये कॉलेज आपके लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा। जमशेदपुर का ये कॉलेज सबसे टॉप में आता है। पूरी जानकारी चाहिए तो वो वाला वीडियो देख लेना, मैंने बता दिया। तो चलिए हम लिस्ट पर दूसरे कॉलेज पर चलते हैं कि दूसरा कॉलेज कौन सा है।
तो देखिए हमारे लिस्ट में दूसरा कॉलेज है जीपी धनबाद। ये कॉलेज का कैंपस देख पा रहे होंगे काफ़ी तगड़ा है और ये भी एक गवर्नमेंट कॉलेज है, बहुत ही अच्छा है। तो सबसे पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेजों को कवर कर रहा हूँ, उसके बाद प्राइवेट कॉलेजों को कवर करूँगा। तो पूरे वीडियो में बने रहना, टॉप नॉच कॉलेजेस को मैं यहाँ पे कवर कर दूंगा। तो सबसे सेकेंड में जो है मैंने बताया कि जीपी धनबाद, ये गवर्नमेंट Polytechnic College धनबाद है। इसका ब्रांच यहाँ पे कौन कौन सा ब्रांच आप देख लीजिए। मैकेनिकल का ब्रांच यहाँ पे है जो कि कोर ब्रांच है। मैं बता दूँ कि कंप्यूटर साइंस का यहाँ पे कम मांग रहता है Polytechnic College में, Polytechnic कॉलेजों में कोर ब्रांच का ज़्यादा मांग रहता है। तो मैकेनिकल ब्रांच यहाँ पे है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे चलिए और देख लेता हूँ, सिविल ब्रांच भी है यहाँ पे, और उसके बाद C S C computer science engineering भी है, और एक और ब्रांच कौन सा है, मेटलर्जी। तो यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे काफ़ी सारे ब्रांचेज हैं और इलेक्ट्रिकल ब्रांच भी शायद यहाँ पे है। तो एक बार आप कवर करके देख लेना कि कैसे कैसे यहाँ पे ब्रांचेज हैं। सभी में आपका सीट मैट्रिक्स में बता दूँ कि साठ साठ सीट सभी में है। तो ये काफ़ी अच्छा सीट मैट्रिक्स यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे भी प्लेसमेंट आपको मैं बता दूँ कि अस्सी परसेंट लगभग चला ही जाता है। काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पे कंपनियाँ आ जाती हैं, जैसे कि आपको हीरो कॉर्प देखने को मिल सकता है, बजाज देखने को मिल सकता है, Bajaj, Hero Corp, M R F भी आती हैं, है ना, और यहाँ पे इन्फोसिस भी कभी-कभी आ जाया करती हैं। तो ये बहुत ही अच्छा है आपके लिए प्लेसमेंट के लिए। आपको मैं बता दूं कि ये कॉलेज को आप ज़रूर अपने टारगेट में रखना। तो ये जो टॉप दो तीन कॉलेज हैं वो ज़रूर आपको टारगेट में रखना है। चलिए अब मैं थर्ड कॉलेज की ओर बढ़ता हूँ। ये देखिए थर्ड कॉलेज है, ये थर्ड कॉलेज भी बहुत ही तगड़ा है। ये जीपी का, ये जीपी रांची है। रांची का जो गवर्नमेंट Polytechnic College है बहुत ही मतलब कि तगड़ा होता है ये कॉलेज। तो टॉप थ्री के जो जो थ्री तीन कॉलेज हैं काफ़ी तगड़े हैं। तो ये कॉलेज में बता दूं कि यहाँ पे भी प्लेसमेंट आपका सत्तर से अस्सी परसेंट चला जाता है। यहाँ पे भी कौन कौन से ब्रांच देखने को मिलते हैं, मैकेनिकल ब्रांच है, C S C computer science branch है, फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच है, इलेक्ट्रॉनिक्स का, इलेक्ट्रॉनिक्स और सिविल ब्रांच है। तो ये सारे ब्रांच हैं, इलेक्ट्रिकल ब्रांच भी यहाँ पे है। तो यहाँ पे भी सभी ब्रांच में साठ साठ सीट्स आपको देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पे मैं बता दूं कि यहाँ पे भी काफ़ी कंपनियाँ आती हैं, जैसे टाटा स्टील, जिंदल स्टील, ये सभी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। कभी कभी सीमेंट की कंपनियाँ भी यहाँ पे आया करती हैं। तो ये कॉलेज भी काफ़ी अच्छा है प्लेसमेंट के हिसाब से। तो ये कॉलेज भी आप जरूर से टारगेट में रखना। ये जो टॉप थ्री मैंने कॉलेजेस बताए हैं इनके प्लेसमेंट काफ़ी तगड़े लगते हैं। और ये कॉलेजेस में मैं बता दूँ कि यहाँ पे पढ़ाई भी अच्छी होती है, तो जिसके कारण आप यहाँ से जब आप पास आउट होकर निकलते हो तो डिप्लोमा लेवल की जितनी भी, यही मेन सबसे टारगेट होता है कि लोग बच्चे यहाँ पे ज़्यादा प्लेसमेंट के लिए ध्यान नहीं देते, बल्कि पूरा ध्यान से पूरा तीन साल का जो करिकुलम होता है, जो पढ़ाई का एक्टिविटीज़ होती हैं वो अच्छे से कवर करते हैं, ताकि क्या हो कि आगे जाके जब गवर्नमेंट एग्जाम के जो फॉर्म आए वहाँ से निकाल सके। तो मेरा भी एक दोस्त था जिसने गवर्नमेंट Polytechnic College लिया और गवर्नमेंट Polytechnic College लेके आज उसने रेलवे का जो जॉब आया था जूनियर इंजीनियर का उसने निकाला। तो यहाँ पे पढ़ाई अच्छी होती है, उसके बाद आप निकाल सकते हो। तो इसलिए आप ये सारे कॉलेज बेझिझक ले लेना। 12th pass out हो चाहे 10th pass out, अगर ये टॉप थ्री कॉलेज मिलते हैं तो आपको ले लेना चाहिए। बाकी कॉलेजेस को आप जरूर मिस कर सकते, मतलब छोड़ सकते हैं, लेकिन ये तीन कॉलेज अगर आप चाहते हैं तो जरूर ले लें। तो यहाँ देखिए मैंने जो लिस्ट बना दिया बच्चों आप लोगों के लिए टॉप कॉलेज बना दिए हैं, बहुत ही मेहनत से तैयार किया हूँ। वीडियो को फिर से मैं कह रहा हूँ कि लाइक जरूर कर देना यार। देखो यहाँ पे कौन कौन से कॉलेजेस हैं। गवर्नमेंट Polytechnic College Adityapur जमशेदपुर का पहला कॉलेज है, दूसरा आपका गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक धनबाद है, थर्ड में आपका गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक रांची है। तो ये तीनों कॉलेज को मैंने ब्लू कलर में कर दिया है ताकि ये तीनों कॉलेजेस सबसे टॉप में रहते हैं। यहाँ के मैकेनिकल ब्रांच और मेटलर्जी ब्रांच और माइनिंग ब्रांच, ये सारे जो है जितने भी आपके कोर ब्रांच हैं काफ़ी ज़्यादा डिमांड में रहते हैं, यहाँ देखने को मतलब कि रहते हैं। तो चलिए अब हम अगले कॉलेज में चलते हैं जो कि ये लिस्ट में आते हैं, जो कि मैंने थोड़ा सा देखिए ये कलर में कर दिया। ये सारे कॉलेजेस भी बहुत ही अच्छे डिमांड में रहते हैं, इनके बाद इन्हीं का नंबर आता है। तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक निरसा जो धनबाद का है, धनबाद में काफ़ी सारे कॉलेज देख पा रहे होंगे, तीन सारे तीन चार कॉलेज आपको धनबाद के देखने को मिल जा रहे हैं। तो धनबाद का ये कॉलेज जो निरसा कॉलेज, ये भी काफ़ी तगड़ा है। यहाँ पर मैं बता दूँ कि कौन से कौन से ब्रांच हैं। तो यहाँ पे मैकेनिकल ब्रांच है, फिर माइनिंग ब्रांच है, सिविल ब्रांच है, तो ये सारे ब्रांच आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। सीट मैट्रिक्स में बता दूं कि साठ साठ सीट सभी में आपको देखने को मिल जाता है। तो ऊपर नीचे हो सकता है, कोई कोई बोलेंगे कि भागा के ऊपर बोकारो आता है सर, भागा नीचे आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दोनों अपने लोकल एरिया के हिसाब से जो आपको सामने पड़ता है ले सकते हो, दोनों सब एक ही लेवल में ये सारे कॉलेजेस हैं, लेकिन ऊपर वाले तीन तीनों अच्छे लेवल के कॉलेज हैं। तो ये देखते हैं, चलिए अगला कौन सा है, तो गवर्नमेंट Polytechnic College भागा है, ये धनबाद में भी स्थित है। यहाँ पर माइनिंग का ब्रांच बहुत ही तगड़ा जाता है, बाकी ब्रांचेज उतनी अच्छी नहीं है, फिर भी ठीक ठाक है, आप पढ़ के आगे जाकर गवर्नमेंट की तैयारी में लग सकते हो। सीएससी ब्रांच है, माइनिंग है और फूड फूड टेक्नोलॉजी पर है। ज़्यादा यहाँ पे कोर ब्रांचेस देखने को नहीं मिलती है, सिर्फ माइनिंग है तो माइनिंग मिलता है तो ले लेना। तो ये भी कॉलेज बेस्ट है। उसके बाद देखिए full technically government polytechnic Khunti Khutri, ये बोकारो में स्थित है। और ये वाला जो कॉलेज है आपको मैं बता दूं कि ये भी कॉलेज बहुत अच्छा है। यहाँ पे आपको मतलब कि कोर ब्रांचेस देखने को मिल जाते हैं, जिसके कारण ये भागा से ज़्यादा अच्छा हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ माइनिंग मिलता है, माइनिंग मिलता है तो भागा बहुत अच्छा है। उसके बाद देखिए खुटरी में कौन कौन से ब्रांचेज हैं, तो खुटरी के जो ये जीपी बोकारो है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा मैकेनिकल ब्रांच है ना। उसके बाद फिर ऑटोमोबाइल जो कि बहुत अच्छा ब्रांच है, ऑटोमोबाइल ब्रांच बहुत सारे बच्चे लेते हैं, और उसके साथ ही सीएससी ब्रांच भी यहाँ पे है। तो साठ साठ सीट यहाँ पे भी सारे कॉलेजेस में यहाँ आपको देखने को मिल जाता है खुटरी बोकारो में। इसके अलावा देखिए ये सारे कॉलेजेस अगर आपको नहीं भी मिलते हैं क्लास 10th के बाद, तो आप ये याद रखिएगा कि ये दोनों गवर्नमेंट कॉलेज भी आप ले सकते हैं। लड़कियों के लिए एक बहुत ही अच्छा कॉलेज मैं भूल गया लिखने के लिए, government GP women's college, women's college, तो ये भी आप ले सकते हैं। जितनी भी लड़कियाँ हैं वो कॉलेज जरूर आप अपना प्रेफरेंस लिस्ट में डालिएगा। बाकी बच्चे देखिए ये जो ब्लैक लिस्ट में जो दो कॉलेज हैं ये भी काफ़ी तगड़े हैं, गवर्नमेंट Polytechnic College दुमका है, उसके साथ ही साथ गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कोडरमा है। ये दोनों कॉलेज में भी आप पढ़ के अच्छा कर सकते हैं, आगे के जाके गवर्नमेंट जॉब में आपको बहुत ही फायदा होगा, क्योंकि गवर्नमेंट की तैयारी के लिए डिप्लोमा के लिए अलग वैकेंसियाँ निकलती हैं, तो आपको वहाँ पर फ़ायदा करेगा। अब देखिए यहाँ पे मैं बता दूं कि जो ये आपके कॉलेजेस हैं, यहाँ पे लिस्ट में एक दो कॉलेजेस और भी हो सकते हैं जो छूट गया है। अब डीपी लातेहार भी हो सकता है, और भी जितने सारे कॉलेजेस हैं मैं यहाँ पे छोड़ दे रहा हूँ। जीपी मतलब लातेहार जो भी है, बाकी सभी गवर्नमेंट कॉलेज भी अगर मिलती हैं तो आप ले सकते हैं, लेकिन ये दोनों मैंने ला दिया, लातेहार भी डाल सकते हैं और भी एक दो कॉलेजेस हैं। अब चलिए टॉप प्राइवेट कॉलेज में जानते जाते हैं कि कोई टॉप प्राइवेट कॉलेज कैसे रहेंगी। तो मैं आपको फ़ी के बारे में बता दूँ कि आपको जो गवर्नमेंट के ऊपर दिख रहा था उनकी फ़ी यहाँ पर आप पहले देख लीजिए। फ़ी आपका लगभग तीन हज़ार तक लगता है, जो आपका सरकारी गवर्नमेंट में है। यहाँ पे आपको तीन हज़ार सालाना पर पड़ेगा, मतलब कि तीन साल में आपको दस हज़ार खर्च में आपका काम चल जाएगा। तो ये कॉलेजेस काफ़ी हैं। ट्यूशन फ़ी के मैं बारे में बता रहा हूँ। अब ये कॉलेजेस देख लीजिए, इनका ट्यूशन फ़ी कितना है और ये कैसे कैसे कॉलेज हैं। सबसे पहला नंबर में अल कबीर है। ये अल कबीर जो पॉलिटेक्निक गवर्नमेंट कॉलेज है जमशेदपुर में, ये भी बहुत ही अच्छा तगड़ा कॉलेज है, लेकिन फ़ी इनका चालीस हज़ार पर एनम है, मतलब चालीस हज़ार साल भर में लगेंगे, तीन साल में एक लाख बीस हज़ार आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर भी कंपनियाँ आती हैं और यहाँ पर भी प्लेसमेंट लगभग साठ सत्तर परसेंट चला जाता है। यहाँ पर लास्ट ईयर दो बीच में कोरोना के कारण थोड़ा प्लेसमेंट डाउन गया, लेकिन बाकी साल यहाँ पे प्लेसमेंट तगड़ा रहता है। प्राइवेट कॉलेजेस में ये टॉप में रहता है। तो चलिए दूसरा कॉलेज देख लीजिए, बी I T Mesra Ranchi जो है, ये पे आपको मैं बता दूं कि ये दूसरा, देखिए यहाँ पे दो कॉलेज है, एक इधर है एक इधर है। तो ये जो आपका बी I T Mesra Ranchi है, ये कॉलेज आपको मेरिट लिस्ट पर उठाता है। आपका 10th में जितना परसेंटेज मार्क्स आया उसके आधार पर आपको मेरिट लिस्ट बनता है। तो ये कॉलेज बहुत ही तगड़ा है, यहाँ पे भी तीस हज़ार आपका फी लग जाता है, लेकिन प्लेसमेंट होती है, चालीस पचास परसेंट बच्चे प्लेस्ड हो जाते हैं कोर ब्रांच से। तो ये भी अच्छा आपका कॉलेज है, यहाँ पे अगर मिलता है तो आपका मेरिट लिस्ट में जरूर अप्लाई करके रखना, मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। उसके बाद देखिए वी एम I T जो कॉलेज है, विद्या जो कॉलेज है करके वी एम I T, ये भी बहुत ही अच्छा कॉलेज है। फुल फॉर्म आपको अगर देखना है तो गूगल में सर्च करके देख लेना। ये भी पॉलिटेक्निक कॉलेज आपका प्राइवेट का बहुत ही अच्छा है, यहाँ से भी अच्छी प्लेसमेंट्स लग सकती हैं और अच्छा नॉलेज यहाँ पे अच्छा पढ़ाई होता है। इसके अलावा आपको के के पॉलिटेक्निक कॉलेज धनबाद का भी बहुत तगड़ा कॉलेज है, इनका भी नाम आपको लगभग बराबर सुनने को देखने को मिलता होगा। तो ये कॉलेज भी आप जरूर टारगेट कर सकते हैं। अगर ये ऊपर वाले अच्छे अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलते हैं तो ये कॉलेज आप जरूर टारगेट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए Cambridge institute of polytechnic Ranchi, यहाँ पे भी ये रांची का ये कॉलेज अच्छा है। अगर आप रांची के आमने सामने आपको पड़ता है तो वो कॉलेज में आप एडमिशन ले सकते हो। तो इस तरह से मैंने जितने भी प्राइवेट और अच्छे अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज थे गवर्नमेंट के, वो सारे मैंने यहाँ पे ज़रूर से कवर कर दिया है। अब प्रिपरेशन के लिए मैं बता दूँ कि कौन सा बुक सबसे बेस्ट रहेगा जो आपको सबसे ज़्यादा इंतजार था। तो मैं बता दूँ कि बुक्स के हिसाब से सबसे अच्छा बुक्स मेरे हिसाब से आपके लिए अरिहंत का बुक रहेगा, जो कि मैं नीचे लिस्ट लिंक में डाल दिया हूँ, जाके लिंक से जाके बुक आप बाय कर लेना। अरिहंत का एक बुक है और एक पंद्रह साल का पंद्रह सैम्पल पेपर का मॉक टेस्ट है, जो कि आपको करना ही करना है। वो दोनों करके जाते हो तो बहुत ही अच्छा एग्जाम के लिए रहता है। वो पंद्रह सेट आप तैयार करके जाते हो तो आपको लगेगा जैसे मैं एग्जाम दे रहा हूँ, तो पंद्रह सेट आप उससे जरूर तैयार करके जाना। देखो मैंने भी अपना एग्जाम दिया था, मैं बता दूँ तो मेरा रैंक बारह सौ के लगभग था, लेकिन मैंने यार वो बुक से पूरा तैयारी नहीं किया था। वो बुक में सिर्फ मैंने मैथमेटिक्स का तैयारी किया था और फिजिक्स का तैयारी किया था, ताकि मैं आगे जाके पी सी एम ले सकूँ। तो इसलिए मैं इंटर करने के लिए ज़्यादा मतलब कि उस टाइम ध्यान दे रहा था, मैं मतलब पॉलिटेक्निक में ज़्यादा ध्यान नहीं था। अगर मैंने केमिस्ट्री में अच्छा से ध्यान दे के, केमिस्ट्री में कुछ फॉर्मूले आते हैं जो फॉर्मूले मुझे पते नहीं थे, वो आपको 10th में देखने को नहीं मिलेगा, वो बुक लीजिएगा तभी मिलेगा। नहीं तो आप सोचेगा कि 10th वाला मैं एन सी ई आर टी से मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री का मतलब कंप्लीट करूँ तो आपका नहीं निकलेगा ये एग्जाम। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन अजीब टाइप के होते हैं जो आपको वहीं से समझ में आएगा। तो अरिहंत का एक बुक ले लेना जो मैंने बताया है, और एक मॉक टेस्ट का बुक है, दोनों बुक आपको लेनी ही है, ठीक है। दोनों का हिंदी English Medium दोनों के लिए अलग अलग है, और दोनों के लिए मैंने हिंदी और English Medium को दोनों का लिंक डाला है, तो आप जो भी मीडियम से पढ़ना चाहते हैं वहाँ पे ले सकते हैं बुक, ठीक है। ऑर्डर कर देना यार, तैयारी करना। मेरा केमिस्ट्री में बहुत कम नंबर आया था, मात्र छः सात नंबर आ गया था, और बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री में अट्ठाईस अट्ठाईस नंबर आए थे। तो अगर इसमें भी मैं बीस मार्क्स कर लेता तो मेरा under two hundred rank three hundred rank चला जाता, आप समझ रहे हैं, तो मेरा काफ़ी अच्छा रैंक आ जाता। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप तैयारी कर लेना, बुक नीचे मैंने डाल दिया है लिंक, मतलब कि ऑर्डर कर लेना वहाँ से, और तैयारी जितनी जल्दी हो सके उसकी शुरू कर दो। और J C E B E J C E C E B की जो ये फॉर्म है जरूर भर देना पॉलिटेक्निक का, ये जैसे ही आता है एंट्रेंस बेस्ड एग्जाम है, यहाँ पे जितने नंबर लाओगे उतना फ़ायदा है।
आपको मैं एक बार रफ एस्टिमेट बता दूँ कि पचास के प्लस अगर आप लाते हो तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज बहुत ही आसानी से मिलेगा। तो ये कॉलेज अब पचास के प्लस जरूर लाने की कोशिश करना। अस्सी से प्लस जो लाते हैं वो टॉपर होते हैं। टॉप पाँच रैंक में अगर आपको आना है तो अस्सी से ऊपर का टारगेट करना होगा। और अगर आपको पचास से ऊपर ये एग्जाम में ले आते हो तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाएगा। तो इस हिसाब से आप तैयारी करके चलना कि हमको कम से कम सत्तर से अस्सी नंबर लाना है, तो भी आप कम से कम साठ सत्तर नंबर ला के अच्छे कॉलेज में जा पाओगे। तो आज के लिए बस इतना ही। बाकी के लिए आज के लिए जितने भी बच्चे हैं, अपने जितने भी दोस्त हैं, जितने भी आपके रिलेटिव्स हैं, जितने भी आपके छोटे भाई बहन हैं, किसी को भी अगर ये वीडियो जिसने देखा है तो अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें, क्योंकि इनसे आपको तैयारी करके आप शॉर्ट टर्म में जल्दी करियर को स्विच करके अच्छे को, मतलब अच्छे नौकरी जॉब को पा सकते हो। क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट में डिप्लोमा के लिए अप्लाई कर दिया जाता है, जूनियर इंजीनियर बहुत सारे ऐसे फॉर्म है जो आप भर सकते हैं और वहाँ से निकाल सकते हैं। तो जो जो बच्चे जल्दी निकालना चाहते हो वो कर सकते हैं। जैसे मेरे एक फ्रेंड था, मैंने खुद बताया कि वो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक से किया और उसने मतलब कि जूनियर इंजीनियर का जो फॉर्म आया था रेलवे का वो निकाल लिया, है ना। तो आप जरूर से इसको तैयारी कर सकते हैं, कोई मतलब इसमें शक नहीं कि कॉलेज अच्छे नहीं है। ट्वेल्थ वाले बच्चों से आप जल्दी करियर स्विच कर सकते हो और आगे जाके आगे बढ़ सकते हो, जॉब ले सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना ताकि इसी तरह के अपडेट्स यहाँ पे मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।